नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर उत्तर प्रदेश स्पेशल का टेस्ट लगा रहे हैं और इसके पहले भी हमने कई पार्ट आपके अपलोड कर दिए हैं, प्लेलिस्ट भी बना दिया है। तो जितने बच्चे यहाँ पर जुड़ चुके हैं सभी बच्चे वीडियो लाइक कर दें, शेयर कर दें और जो नए बच्चे हैं वो सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट के माध्यम से सभी वीडियो आप देख सकते हैं। तो चलते ही स्टार्ट करते हैं। आपको हमारी आवाज़ आ रही है? आवाज़ आ रही है? क्लियर है? चलो क्लियर है, चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर छिहत्तर नंबर से कर आपसे महर्षि वाल्मीकि आश्रम स्थापित है। चलिए जवाब दीजिए, फटाफट दीजिए, रिवीजन क्वेश्चन है आपके। तो यहाँ पर बाहर महर्षि वाल्मीकि आश्रम कहाँ पर स्थित है? छिहत्तर का सही जवाब क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, बिठूर में है। ठीक है, बी नंबर बिठूर में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैन धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कहाँ पर है? तो बौद्ध एवं जैन दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ कहाँ पर है? सेवेंटी सेवन का ऑप्शन राइट क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर सेवेंटी सेवन का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, आपका कौशाम्बी, ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है गिरजा देवी का संबंध किस घराने से है? गिरजा देवी का संबंध किस घराने से है? चलिए यहाँ पर जवाब देने, जवाब दीजिए सभी लोग। चलिए यहाँ पर बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा बनारस घराने से। ठीक, ठीक है, सेवेंटी एट का ऑप्शन आपका ए हो जाएगा बनारस घराना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किस घराने में ठुमरी अंग गायिका को अधिक प्रसिद्धि मिली? किस घराने में ठुमरी अंग गायकी को अधिक प्रसिद्धि मिली? सेवेंटी नाइन का जवाब दीजिए। और यहाँ पर जवाब आ रहे हैं और बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा बनारस घराना, ऑप्शन राइट आपका बी। नेक्स्ट कर आपसे सहारनपुर घराने के संस्थापक कौन थे? अस्सी के जवाब दीजिए, सहारनपुर घराने के संस्थापक कौन थे? चलिए यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट फर्स्ट हो जाएगा मोहम्मद जमा। ठीक है, मोहम्मद जमा सहारनपुर घराने के संस्थापक थे। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस घराने से है? चलिए इक्यासी के जवाब दीजिए कि बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस घराने से है? चलिए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बिस्मिल्लाह खां का भी संबंध आपके कहाँ से है? बनारस घराने से है। इक्यासी का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट कर आपसे किसके कथक में ठुमरी गायन का समावेश किया गया? किसके कथक में ठुमरी गायन का समावेश किया गया? बयासी का जवाब दीजिए यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका जो ठुमरी गायन का समावेश किया गया वो आपका बिंदादीन, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, बयासी का बी। नेक्स्ट कर आपसे टप्पा गायकी शैली को प्रचलित किया था, टप्पा गायकी शैली को प्रचलित किया था किसने किया था? चलिए तिरासी का जवाब दीजिए यहाँ पर।
तो बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, मियाँ सौरी ने, ठीक है, मियाँ सौरी ने टप्पा गायकी शैली को प्रचलित किया था, ठीक है ठीक है, टप्पा गाय गायकी। नेक्स्ट कर आपसे, पंडित रविशंकर का संबंध किस घराने से है? पंडित रविशंकर का संबंध किस घराने से है? चौरासी के जवाब देना यहाँ पर। तो यहाँ पर पंडित रविशंकर का संबंध है आपके बनारस घराने से, ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कि कौन सा घराना सितार वादन के लिए प्रसिद्ध है? कौन सा घराना सितार वादन के लिए प्रसिद्ध है? पचासी के जवाब दीजिए यहाँ पर। तो यहाँ पर सितार वादन के लिए आपका है इटावा घराना, ठीक है, याद रखिए सी नंबर इटावा घराना, सी नंबर सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, ख्याल गायकी को किस घराने ने बुलंदियों पर पहुंचा दिया? ख्याल गायकी जो है उसको किस घराने ने बुलंदियों पर पहुंचा दिया था? छियासी के जवाब देना है आपको। चलिए यहाँ पर छियासी का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए रामपुर, ठीक है, रामपुर घराना है जो कि आपकी ख्याल गायकी को बुलंदियों पर पहुंचा दिया। नेक्स्ट कर आपसे, कौन सा घराना सरोद वादन के लिए प्रसिद्ध है? कौन सा घराना सरोद वादन के लिए प्रसिद्ध है? 87 का जवाब दीजिए यहाँ पर। तो ये आपका सरोद वादन के लिए है आपका शाहजहाँपुर, ठीक है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, शाहजहाँपुर हो जाएगा, ठीक है। सरोद है वो आपका कह सकते हैं थोड़ा दोनों में डिफरेंस है। चलिए अगला है, सैयद सलार मेला आयोजित होता है कहाँ पर? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया आपका, सैयद सलार मेला आयोजित होता है कहाँ पर? 88 का सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए बिल्कुल सही है, सैयद सलार मेला आपके कहाँ पर है? आपके बहराइच में, ठीक है। अट्ठासी का ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मज़ार पर मेला लगता है, तो भाई कहाँ पर लगता है? ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि हाजी वारिस अली शाह की मज़ार पर मेला लगता है या आपके कहाँ पर? नवासी का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, देवा शरीफ का मेला, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा देवा शरीफ का मेला बाराबंकी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है, उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है, कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर नब्बे का जवाब देना है। तो यहाँ पर उत्तर मध्य रेल जो उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र है आपके इलाहाबाद में है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा इलाहाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसका संबंध इलाहाबाद से नहीं है? किसका संबंध इलाहाबाद से नहीं है? इक्यानवे का जवाब देना आपको। चलिए इक्यानवे का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा डी, आपके बागेश्वरी देवी का, ठीक है, बागेश्वरी देवी का संबंध इलाहाबाद से नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में कितने संस्थानों द्वारा कथक में स्नातक की उपाधि दी जाती है?
उत्तर प्रदेश में कितने संस्थानों द्वारा कथक में स्नातक की उपाधि दी जाती है? बानवे का ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन आपका हो जाएगा यहाँ पर फ़र्स्ट नंबर आपके चार संस्थानों में, ठीक है, चार संस्थानों में। नेक्स्ट कर आपसे, कजरी लोकगीत किस ऋतु में गाया जाता है? देखिए कितने क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं सभी क्वेश्चन। तो कजरी लोकगीत किस ऋतु में गाया जाता है? तिरानवे का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा आपके वर्षा ऋतु में, ठीक है, डी नंबर वर्षा ऋतु में। नेक्स्ट कर आपसे, रसिया लोकगीत किस क्षेत्र में गाया जाता है? रसिया लोकगीत किस क्षेत्र में गाया जाता है? चौरानवे का जवाब देना है आपको। तो यहाँ पर आपका चौरानवे का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी नंबर आपके ब्रज क्षेत्र में, ठीक है, कहाँ पर? ब्रज क्षेत्र में। नेक्स्ट कर आपसे, ख्याल नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? ख्याल नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? यहाँ पर पंचानवे का जवाब दीजिए यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका ख्याल नृत्य आपके बुंदेलखंड क्षेत्र का है, ठीक है, पंचानवे का ऑप्शन राइट आपका सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य ब्रज क्षेत्र का लोक नृत्य है? कौन सा लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र का लोक नृत्य है? 96 का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर याद रखिएगा कि जो ब्रज क्षेत्र का है वो आपका रास नृत्य हो गया, मयूर भी हो गया, चरकुला भी हो गया और आपका झूला नृत्य, अर्थात छियानवे का सही जवाब आपका डी हो जाएगा, ये सभी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है कि धोबिया नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? धोबिया नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? सत्तानवे का जवाब देना आपको। चलिए यहाँ पर सत्तानवे का ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, वेरी गुड, ऑप्शन सी हो जाएगा, पूर्वांचल क्षेत्र का है, ठीक है, पूर्वांचल का है। नेक्स्ट कर आपसे, कलाबाजी उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? कलाबाजी उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? अट्ठानवे का जवाब दीजिए। तो चलिए यहाँ पर अट्ठानवे का ऑप्शन राइट बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका फर्स्ट हो जाएगा, अवध क्षेत्र का है, ठीक है, अवध क्षेत्र का। नेक्स्ट कर आपसे, राई नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? राई नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? 99 का जवाब देना आपको। चलिए 99 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा डी नंबर, बुंदेलखंड, ठीक है, कहाँ का है आपका राई नृत्य? बुंदेलखंड का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोगनी उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? हंड्रेड का जवाब दीजिए कि जोगनी उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है। हंड्रेड का यहाँ पर जवाब आने शुरू हो गए हैं और बिल्कुल सही जवाब है, जोगनी जो आपके है आपके अवध का है, ठीक है, बी नंबर आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट करें आपसे, कौन सा लोक नृत्य आध्यात्मिकता को प्रदर्शित करता है? कौन सा लोक नृत्य आध्यात्मिकता को प्रदर्शित करता है? 101 को जवाब, 101 का जवाब दीजिए।
तो यहाँ पर आपका जो आध्यात्मिकता को प्रदर्शित करता है वो आपका छपेली नृत्य है, ठीक है? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा छपेली नृत्य। नेक्स्ट कर आपसे उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य बताइए। कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया है आपका? तो यहाँ पर सभी का जवाब सही होना चाहिए। 102 का ऑप्शन राइट बिल्कुल सही है, कथक, ठीक है? कथक जो आपका है ये आपके है उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य, ठीक है? कथक। नेक्स्ट कर आपसे नटवरी नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? नटवरी नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? यहाँ पर आपको जवाब देना है। चलिए 103 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, ये पूर्वांचल का है, ठीक है? सी नंबर पूर्वांचल का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश की पहली ग्लव्स पपेट है, उत्तर प्रदेश की पहली ग्लव्स पपेट है, तो ये आपकी ग्लव्स पपेट आपकी कौन सी हो जाएगी? तो ये आपके गुलाबो सिताबो। आप लोग देखते हैं कि दोनों हाथों में कठपुतली वाला खेल होता है ना, दोनों हाथों में पहन लेते हैं और इसके बाद दोनों को आप लड़ाते हैं, बोलते हैं कठपुतली वाला, वही चीज़ आपका है गुलाबो सिताबो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मेले किस जनपद में लगते हैं? 105 का जवाब देना है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मेले किस जनपद में लगते हैं। चलिए यहाँ पर जवाब आने शुरू हो गए हैं और बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ये हो जाएगा मथुरा में, ठीक है। मथुरा में सर्वाधिक मेले आपके लगते हैं, ठीक है, और पीलीभीत में सबसे कम लगते हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला है कि मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ पर है? मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ पर है? 106 का जवाब दीजिए। तो बिल्कुल सही जवाब है, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय आपकी कहाँ पर है? लखनऊ में। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि राहुल राहुल सांकृत्यायन संस्थान कहाँ पर है? राहुल सांकृत्यायन संस्थान कहाँ पर है? 107 का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा आपके ऑप्शन सी, आपके गोरखपुर में, ठीक है, गोरखपुर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि बुंदेलखंड छत्रसाल संग्रहालय कहाँ पर है? बुंदेलखंड छत्रसाल संग्रहालय कहाँ पर है? 108 का जवाब दीजिए। चलिए यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी, आपके बांदा में है, ठीक है, बांदा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पांडुलिपि पुस्तकालय कहाँ पर है? पांडुलिपि पुस्तकालय कहाँ पर है? 109 का जवाब दीजिए यहाँ पर। चलिए 109 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन राइट डी हो जाएगा, पांडुलिपि पुस्तकालय आपके इलाहाबाद में है, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि राम बारात उत्सव का आयोजन किस जनपद में होता है? राम बारात उत्सव का आयोजन किस जनपद में होता है? 110 का जवाब दीजिए। चलिए 110 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? 110 का बिल्कुल सही है, आपके आगरा में, सी नंबर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि वर्तमान में कुल कितने राजकीय संग्रहालय हैं? वर्तमान में कुल कितने राजकीय संग्रहालय हैं? तो यहाँ पर 111 का सही जवाब क्या हो जाएगा?
तो बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, आपके चौदह हैं, ठीक है, कितने हैं? चौदह हैं। नेक्स्ट कर आपसे, राजकीय संग्रहालय उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? राजकीय संग्रहालय उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? 112 का जवाब देना है। तो याद रखिए राजकीय संग्रहालय जो आपके है वो आपके कहाँ पर है? आपके लखनऊ। ऑप्शन राइट आपका फर्स्ट हो जाएगा लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कंपिल्य उत्सव उत्तर प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? काम्पिल्य उत्सव उत्तर प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? 113 का जवाब देना है। तो यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा फर्रुखाबाद में, ठीक है, फर्रुखाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताज महोत्सव किस महीने में मनाया जाता है? ताज महोत्सव किस महीने में मनाया जाता है, आप ये, आपको ये बताना है। चलिए 114 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा ये नंबर आपके फरवरी माह में, ठीक है। रट लीजिए सभी क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं, याद रखिएगा। अगला है, त्रिवेणी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? त्रिवेणी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? 115 का जवाब देना है। बिल्कुल सही जवाब है सभी का, वेरी गुड। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा आपके इलाहाबाद में, ठीक है, इलाहाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, कठघोड़वा नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में प्रचलित है? कठघोड़वा नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में प्रचलित है? 116 का जवाब देना है। तो भाई ये नृत्य आपकी है पूर्वांचल क्षेत्र में, ठीक है, जवाब जिसका ए है बिल्कुल सही है, पूर्वांचल क्षेत्र हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए कि देवी नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? देवी नृत्य, तो देवी नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? 117 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा सी नंबर बुंदेलखंड का, याद रखिए कहाँ का है, तो देवी नृत्य आपके बुंदेलखंड का है। नेक्स्ट कर आपसे, लठमार दिवाली दीवारी नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? तो देख सकते हैं लठमार दीवारी नृत्य जो आपके उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का है। 118 का जवाब देना है आपको। यहाँ पर देखिए दीवारी दिया है, लठमार होली नहीं दिया है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये आपके है बुंदेलखंड का, याद रखिए लठमार दीवारी जो आपका है ये आपकी बुंदेलखंड का है, ठीक है, होली नहीं दिया है, समझ लीजिएगा। चलिए अगला है कि ढरकहरी नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? ढरकहरी नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? 119 का ऑप्शन राइट आपका कौन सा हो जाएगा? चलिए 119 का ऑप्शन राइट आपका बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, ये आपकी पूर्वांचल क्षेत्र का है, ठीक है, ए नंबर पूर्वांचल। नेक्स्ट कर आपसे, दीप नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? दीप नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? 120 का जवाब देना है। चलिए 120 का ऑप्शन राइट आपका फर्स्ट हो जाएगा बुंदेलखंड, ठीक है, ए नंबर आपका हो जाएगा बुंदेलखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, लठमार होलिकोत्सव मनाया जाता है। लठमार होलिकोत्सव मनाया जाता है कहाँ पर? तो इसका आपका जवाब हो जाएगा आपका बिल्कुल सही आपके बरसाने में, ठीक है। तो होलिकोत्सव जो होता है वो आपकी बरसाने में होता है, ठीक है। चलिए अगला है कि वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है?
122 का जवाब देना आपको। चलिए 122 का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा आपके इलाहाबाद में, ठीक है, डी नंबर इलाहाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारत की पहली बोलती फिल्म कौन थी? भारत की पहली बोलती फिल्म आपसे पूछा गया यहाँ पर, तो 123 का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी नंबर आलम आरा। ये बोलती थी और बोलती फिल्म थी और जो मुख्य फिल्म थी वो आपकी राजा हरिश्चंद्र थी, ठीक है। चलिए अगला है कि उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना कब की गई थी? उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना कब की गई थी? 124 का जवाब दीजिए। चलिए 124 का ऑप्शन राइट यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, 1975 में की गई थी चलचित्र निगम की स्थापना, ठीक है। अगला है कुषाण एवं गुप्त युगीन संस्कृत का एकमात्र राजकीय संग्रहालय कहाँ पर है? ये आपकी कुषाण काल की बात कह रहा है और कुषाणकालीन एवं गुप्तकालीन संस्कृत के एकमात्र राजकीय संग्रहालय जो है ये आपके कहाँ पर है? वेरी गुड, ऑप्शन आप, आपका हो जाएगा डी आपके मथुरा में है, ठीक है, मथुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजकीय बौद्ध संग्रहालय कहाँ पर है? राजकीय बौद्ध संग्रहालय कहाँ है? 126 का जवाब दीजिए। चलिए 126 का ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, आपके डी नंबर है। आपके राजकीय बौद्ध संग्रहालय आपके कहाँ पर है? गोरखपुर में है, ठीक है, गोरखपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक कला संग्रहालय कहाँ पर है? लोक कला संग्रहालय कहाँ पर है? चलिए यहाँ पर लोक कला संग्रहालय कहाँ पर है? 127 का ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, लखनऊ में है, ठीक है, कहाँ पर है? लखनऊ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कहाँ पर है? राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कहाँ पर है? 128 का ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो राजकीय पुरातत्व संग्रहालय आपका जो है ये आपके कन्नौज में, ठीक है, D number Kannauj. Next question कि जनपदीय संग्रहालय कहाँ है? जनपदीय संग्रहालय कहाँ है? एक सौ उनतीस का जवाब देना आपको। तो याद रखिए जनपदीय संग्रहालय आपके सुल्तानपुर में है, ठीक है, सुल्तानपुर ऑप्शन राइट आपका फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय कहाँ है? स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय कहाँ पर है? 130 का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय आपके मेरठ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय पुस्तकालय कहाँ पर है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय पुस्तकालय कहाँ है? 131 का जवाब देना है। और यहाँ पर 131 का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, आपके रामपुर में, याद रखिएगा रामपुर में, ठीक है। चलिए अगला है कि राजकीय जैन संग्रहालय कहाँ है? राजकीय जैन संग्रहालय कहाँ पर है? 132 का जवाब क्या हो जाएगा? चलिए 132 का ऑप्शन राइट आपका जो राजकीय जैन संग्रहालय है वो आपके मथुरा में है, ऑप्शन राइट आपका फर्स्ट हो जाएगा मथुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? 133 का जवाब दीजिए।
तो यहाँ पर प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट आपके कहाँ पर है? लखनऊ। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, लखनऊ में है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि राजकीय पुरातत्व संग्रहालय निमसे निमसे कहाँ पर आपका है? राजकीय पुरातत्व संग्रहालय निमसे कहाँ पर है? एक सौ चौंतीस का जवाब दीजिए। और यहाँ पर सही जवाब आपका हो जाएगा बी नंबर, आपके राजकीय पुरातत्व संग्रहालय आपके फर्रुखाबाद में है, ठीक है। एक सौ चौंतीस का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। तो इस प्रकार से लगभग आप लोगों ने यहाँ पर 70 से 75 प्रश्न आपने यहाँ पर सॉल्व किया है, ठीक है ना। और रिवीजन करते रहिए, रिवीजन के साथ साथ कह सकते हैं कि जो दिक्कत आती है आप नोट्स में लिखते रहिए, जब नोट्स देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। इस तरह टेस्ट लगाने से कोई मतलब नहीं होता, जब तक आप तैयारी नहीं करेंगे, खुद से तैयारी नहीं करेंगे, तब तक आपको कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है।